हाँ जी प्रिय विद्यार्थियों, वंदे मातरम। BHATIA ASHRAM के यूट्यूब चैनल पर आप सभी का हार्दिक स्वागत है। आज हम बात करेंगे राजस्थान के इतिहास का, राजस्थान के एकीकरण का जो टॉपिक पढ़ने के बाद में जो अगला जो हमारा टॉपिक है वो टॉपिक है सर कि सर राजस्थान में जन जागृति के लिए, राजस्थान में जन जागृति और जनजागरण के लिए जो क्या क्या जो प्रयास किए गए उनके बारे में बात करेंगे कि आर्य समाज के द्वारा क्या क्या भूमिका रही, क्या योगदान रहा उनका, और जो पत्रकारिता कह दें या समाचार पत्र कह दें उनकी क्या भूमिका रही, सामाजिक एवं राजनीतिक जो संगठन थे उनकी क्या भूमिका रही जो राजस्थान के लोगों को जन जागृति उत्पन्न कर रहे थे उनके अंदर और जनजागरण उत्पन्न करने का जो उन्होंने प्रयास किया था तो उनकी क्या भूमिका रही, उनसे संबंधित एमसीक्यू करेंगे। तो चलिए आज का हमारा जो पहला प्रश्न है कि सर राजस्थान के अजमेर में आर्य समाज की स्थापना कब हुई? पहला ऑप्शन है 10 अप्रैल अठारह सौ सत्तावन, 10 अप्रैल 1875 लिख दें यहाँ, 13 फरवरी 1881, 30 अक्टूबर अठारह या मार्च अठारह इनमें से कौन सा ऑप्शन आपका सही है? तो इस प्रश्न का जो सही आंसर है वो आपका कि सर अजमेर में आर्य समाज की जो स्थापना है वो 13 फरवरी 1881 को होती है, यानी बी ऑप्शन आपका सही है। तो फिर कहेंगे सर भारत स्तर पर आर्य समाज की जो स्थापना है वो कहाँ होती है सर? वो आपकी होती है मुंबई में। तो मुंबई में या मुंबई में है वो कब होती है? 10 अप्रैल 1875 को होती है। ठीक है, तो चलिए दयानंद सरस्वती जी ने भारत स्तर पर मुंबई में कहाँ क्या किया कि आर्य समाज की स्थापना की, और राजस्थान में अगर पूछे तो कहाँ पर सर? अजमेर में। राजस्थान में कहाँ कब हुई? 13 फरवरी 1881 में, और भारत स्तर पर तो 10 अप्रैल 1875 में। दयानंद सरस्वती के बारे में देखते हैं कि सर दयानंद जो सरस्वती जी है इनका जो जन्म है वो कहाँ होता है? तो इनका जो जन्म है 1824 ईस्वी में गुजरात के मोरबी क्षेत्र में एक जो गांव है उस गांव का नाम है टंकारा ग्राम में होता है। बचपन से ही ये मूर्ति पूजा के विरोधी थे, ठीक है, और मात्र 21 वर्ष की आयु में इन्होंने अपना जो घर है वो छोड़ दिया था। इनके द्वारा जो hindi भाषा में जो रचना में रचित ग्रंथ है सत्यार्थ प्रकाश, ठीक है जी, सत्यार्थ प्रकाश जो ग्रंथ है इनके द्वारा रचित है। और इनका जो दूसरा जो संस्करण है वो इन्होंने कहाँ लिखा था? उदयपुर में लिखा था। द्वितीय संस्करण की बात कर रहे हैं। अगर हम बात करें कि जोधपुर का एक शासक था, ठीक है, जोधपुर का शासक जिनका नाम है महाराजा जसवंत सिंह द्वितीय। ठीक है, उस समय जोधपुर के प्रधानमंत्री थे सर प्रताप सिंह थे। तो सर प्रताप सिंह जी ने निमंत्रण भेजा। निमंत्रण किनको भेजा? कि दयानंद सरस्वती जी को भेजा कि भी आप हमारे जोधपुर पधारें। तब ये जोधपुर आते हैं तो इन्होंने जो उपदेश दिए थे, एक तो वैश्यागण के दोस्त बताए और उनके अलावा महाराजा जसवंत सिंह जी द्वितीय थे यहाँ, इनको फटकार लगाई थी क्योंकि इनकी जो एक प्रेमिका थी नैनीजान, इनसे ये प्यार वगैरह करते थे। ठीक है, तो वैश्याओं गण के दोस्त और इनको फटकार लगाई, तो तब महाराजा जसवंत सिंह द्वितीय और नैनीजान को यहाँ पर अपमान सा महसूस हुआ। तो इन्होंने एक प्लानिंग के द्वारा कहते हैं कि यहाँ पर एक रसोईया था, ठीक है, तो रसोईया कौन था? गोड मिश्रा था। तो गोड मिश्रा के द्वारा इनके खाने में जहर मिला दिया जाता है। ठीक है, फिर क्या है कि जब खाना खाने के बाद इनकी जो तबीयत है वो थोड़ी बिगड़ जाती है, ख़राब हो जाती है, तो इनको माउंट आबू ले जाया जाता है और माउंट आबू के बाद में इनको अजमेर हॉस्पिटल में ले जाया जाता है और अजमेर में इनकी क्या हो जाती है सर? मृत्यु हो जाती है। तो इनकी जो मृत्यु है वो कब होती है? 30 अक्टूबर अठारह सौ तिरासी ईस्वी में, और कहाँ पर होती है? अजमेर में होती है। और अभी हमने बात की कि बम्बई में इन्होंने आर्य समाज की स्थापना 10 अप्रैल 1875 को की और अजमेर की बात है आर्य समाज की स्थापना तो 13 फरवरी अठारह सौ इक्यासी में की गई थी। ठीक है जी, इसके अलावा अगर हम बात करें कि सर इन्होंने एक परोपकारिणी सभा की स्थापना करते हैं। दयानंद सरस्वती के सानिध्य में ही परोपकारिणी सभा की स्थापना होती है। जिस परोपकारिणी सभा का जो सभापति है वो आपके मेवाड़ के महाराणा उस समय थे सज्जन सिंह जी को बना दिया जाता है। ठीक है, स्थापना कब होती है? 27 फरवरी अठारह सौ तिरासी ईस्वी को होती है। और आर्य समाज के बारे में क्या क्या बातें हैं, ठीक है, क्या योगदान था कि सर आर्य समाज ने क्या है कि जाति प्रथा का क्या क्या विरोध किया। ठीक है, वर्ण व्यवस्था को इन्होंने कहा कि कर्म पर आधारित होनी चाहिए, न कि जन्म पर आधारित होनी चाहिए। व्यक्ति जिस प्रकार का जो कार्य करेगा वो अपने कर्म पर आधारित करेगा, न कि जिस प्रकार की जाति का है कि भाई आपका ये कार्य तो आप यही करें, दूसरा आप नहीं करें, तो ऐसा नहीं होना चाहिए थे। ठीक है, तो कर्म पर आधारित वर्ण व्यवस्था के बारे में बताया। अंतरजातीय विवाह को प्रोत्साहन दिया था आर्य समाज ने। ठीक है, ये महत्वपूर्ण योगदान है। बाल विवाह का इन्होंने सर समाप्त करने का प्रयास किया या बाल विवाह का विरोध किया। विधवा विवाह को प्रोत्साहन दिया। ठीक है, एक डीएवी कॉलेज की यहाँ पर ये कहते हैं कि सर इन्होंने स्थापना की अजमेर में डीएवी कॉलेज की। तो ये आर्य समाज से संबंधित है। दयानंद सरस्वती जी ने डीएवी कॉलेज कहते हैं। एमडीएस यूनिवर्सिटी जो आपका नाम आता है महर्षि दयानंद सरस्वती यूनिवर्सिटी, वो आपके अजमेर में है। ठीक है, इन्हीं के नाम पर स्थित है। नेक्स्ट प्रश्न, अगला प्रश्न है कि सर्वप्रथम किस सन में करौली के शासक मदन पाल के आग्रह पर दयानंद सरस्वती का राजस्थान में क्या होता है सर आगमन हुआ? तो सबसे पहले करौली के शासक मदन पाल जी ने क्या किया, आग्रह किया, तो वो कौन से वर्ष में किया? अठारह सौ इकसठ, अठारह सौ बासठ, अठारह सौ तिरसठ ईस्वी या फिर अठारह सौ पैंसठ ईस्वी। तो इस प्रश्न का जो सही आंसर आपका रहेगा डी आंसर अठारह सौ ईस्वी में इन्होंने आग्रह किया। तो दयानंद सरस्वती जी सबसे पहले राजस्थान में किस जिले में आते हैं सर? अठारह सौ पैंसठ में करौली आते हैं। करौली के बाद में ये जाते हैं सर जयपुर, ठीक है। जयपुर से फिर ये किशनगढ़ होते हुए इनका जो घटनाक्रम है किस प्रकार से जाता है, किशनगढ़, किशनगढ़ से फिर पुष्कर, पुष्कर से वापस फिर जयपुर, और जयपुर से फिर ये आगरा होते हुए राजस्थान से बाहर निकल जाते हैं। तो सबसे पहले जो राजस्थान के किस जिले में आते हैं? करौली में आते हैं। करौली का शासक मदन पाल के आग्रह करने पर आते हैं। और कब आते हैं? अठारह सौ पैंसठ में आते हैं। तो इस प्रश्न का जो आंसर है आपका डी आंसर है, वो बिल्कुल सही है। अगला प्रश्न है कि 27 फरवरी अठारह सौ तिरासी ईस्वी को स्वामी दयानंद के सानिध्य में परोपकारिणी सभा की स्थापना की गई थी, वो स्थापना कहाँ की गई थी? ठीक है, तो परोपकारिणी सभा का जो सभापति है वो किनको बनाया जाता है? सभापति महाराणा सज्जन सिंह को। महाराणा सज्जन सिंह को परोपकारिणी सभा का क्या बना दिया जाता है? सभापति बना दिया जाता है। तब ये जो स्थापना है वो कहाँ पर होगी सर? ये महाराणा कहाँ का है? उदयपुर का है। तो ये जो सभा है वो स्थापना भी कहाँ हुई? उदयपुर हुई। तो इस प्रश्न का जो सही आंसर आपका क्या है? बी ऑप्शन यानी उदयपुर है। अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर है कि सर दलितोद्धार नामक पुस्तक किसने लिखी? दलितोद्धार नामक पुस्तक किसने लिखी? दयानंद सरस्वती, जयनारायण व्यास, चांदकरण शारदा या फिर हरविलास शारदा। तो इस प्रश्न का जो सही आंसर है विद्यार्थियों सी ऑप्शन आपका सही है। चांदकरण शारदा ने दलितोद्धार और एक बुक और लिखी थी जिसका नाम था विधवा विवाह। विधवा विवाह, ये दो बुकें किन्होंने लिखी थी? तो ये दो बुकें लिखी थी आपके चांदकरण जी शारदा ने लिखी थी। तो एक ऑप्शन आपका ये आ रहा है कि सर हरविलास शारदा क्या है? तो हरविलास शारदा के बारे में हम बात करेंगे कि सर हरविलास शारदा यानी एक शारदा एक्ट बनता है, ठीक है। तो इनके ही प्रयासों से वो एक्ट बनता है। उन्नीस सौ उनतीस की बात कर रहे हैं। तो एक बाल विवाह अवरोधक अधिनियम पारित होता है। बाल विवाह अवरोधक अधिनियम पारित होता है। वो किनके प्रयासों से होता है? हरविलास शारदा के प्रयास से होता है और नेतृत्व पूरा जो भूमिका है वो दयानंद सरस्वती निभा रहे हैं, लेकिन इनके प्रयासों से हो रहा है। फिर इसी अधिनियम का नाम जो बाद में क्या पड़ जाता है सर? शारदा एक्ट पड़ जाता है। तो इसको शारदा एक्ट कहते हैं। शारदा एक्ट के तहत जो लड़के की जो विवाह की जो उम्र है वो कितनी बताई गई है सर? 18 वर्ष बताई गई है। और लड़की की जो विवाह की जो उम्र है वो कितनी बताई गई है? 14 वर्ष बताई गई। तो इस इस प्रश्न के साथ में आपको हरविलास शारदा से संबंधित ये भी जानकारी आपको याद रखनी है, ठीक है। अगले प्रश्न पे चलते हैं, प्रश्न संख्या आपका पांच पे, ठीक है।
प्रश्न संख्या पांच कहता है कि राजपुताना में प्रथम पत्र अठारह सौ उनपचास ईस्वी में भरतपुर से निकला था, जिसका नाम क्या था? मारवाड़ गजट था, राजस्थान केसरी था, मजहर रूहुल सरूर था या राजपुताना गजट था? तो इस प्रश्न का जो सही आंसर आपका रहेगा कि सर जो भरतपुर से जो निकला पत्थर पत्र और राजपुताना का जो प्रथम पत्र यानी जो लेटर की बात करें अठारह सौ उनपचास ईस्वी में निकला था, तो वो कौन सा था? वो आपका था मजहरूल सरूर था। अब बाकी बात करें कि सर ये क्या है, ये जो मारवाड़ गजट है ये जोधपुर का है, मारवाड़ मतलब जोध जोधपुर का है। तो चलिए इनसे संबंधित राजस्थान केसरी, ये राजपुताना गजट है, इनके बारे में भी बात कर लेते हैं। तो मारवाड़ जो गजट है अठारह सौ छियासठ ईस्वी में निकलता है, कहाँ से निकला सर? जोधपुर से। राजस्थान केसरी की बात करें तो राजस्थान केसरी से संबंधित एक चीज जो महत्वपूर्ण है वो यह है कि सर देसी राज्यों का ये प्रथम मुख्य पत्र था। देसी राज्यों का प्रथम मुख्य पत्र कौन सा था? तो राजस्थान केसरी था। ठीक है, राजस्थान केसरी की बात हो गई। अब बात करेंगे राजपुताना गजट। राजपुताना गजट है वो अठारह सौ बयासी ईस्वी में अजमेर से प्रकाशित होता है और इसके जो संपादन करने वाले व्यक्ति कौन है? मौलवी मुराद अली। इन्होंने दो भाषा में, द्विभाषा में ये अखबार लिखा था और इस अखबार की एक जो विशेष जो बात है वो ये है कि इस अखबार में शासन की खुली आलोचना की जाती थी। ठीक है जी, तो ये तीन बातें इसके अलावा आपको याद रखनी है। अगला प्रश्न है, अठारह सौ पिचासी ईस्वी में अजमेर से प्रकाशित राजस्थान टाइम्स अंग्रेजी समाचार पत्र था जिसमें शासन की कमजोरियों को उजागर किया गया। इसके जो संपादक कौन थे? ठीक है, इसके संपादक की बात हो रही कि भाई इसके संपादक थे वो कौन थे, और ये राजस्थान टाइम्स नाम का है और अंग्रेजी समाचार है। ठीक है, और अठारह सौ पिचासी ईस्वी से अजमेर से निकला था। क्या इनके संपादक बख्शी लक्ष्मण दास थे, प्रेम नारायण माथुर थे, सुमनेश जोशी थे, हीरालाल शास्त्री थे? तो इस प्रश्न का जो सही आंसर आपका रहेगा बख्शी लक्ष्मण दास थे, जो आपके इसके राजस्थान टाइम्स नामक अंग्रेजी समाचार पत्र के क्या थे, संपादक थे। अगला प्रश्न है प्रश्न संख्या सात, hindi साप्ताहिक सजन कीर्ति सुधारक किस राज्य का सरकारी बजट था? किस राज्य का ये सरकारी बजट था? तो ये किस राज्य का सरकारी बजट था भाई? ये मेवाड़ राज्य का सरकारी बजट था, यानी महाराणा सजन सिंह के द्वारा ये जो एक साप्ताहिक समाचार पत्र निकाला गया था सजन कीर्ति सुधारक। ठीक है, तो सजन कीर्ति सुधारक जो ये कब पब्लिश हुआ? अठारह सौ नवासी कहते हैं या या अठारह सौ सेवन नाइन की बात हो रही है, नवासी। ठीक है जी, ये तब यहाँ तब क्या हुआ, पब्लिश हुआ, या फिर आप इसे यूं भी बोल सकते हैं एटीन सेवेंटी नाइन ईस्वी को।
निम्न में से असंगत है, चार ऑप्शन दे रखे हैं जिनमें से जो गलत है उसको आपको छांटना है। दैनिक नवज्योति, रामनारायण चौधरी, आंगी बाण, जयनारायण व्यास, नवीन राजस्थान, हरिभाऊ उपाध्याय। तो ये इस अखबारों से संबंधित कौन सा नहीं है सर? ये वाला नहीं है, क्योंकि नवीन राजस्थान से संबंधित अगर हम बात करें तो एक ही व्यक्ति आता है यहाँ संपादक से संबंधित में प्रकाशन में, विजय सिंह पथिक। तो ये विजय सिंह पथिक थे नवीन राजस्थान से। ये 1921 में निकलता है, इसके बाद में 1923 में इसका जो नाम है वो चेंज हो जाता है, तरुण राजस्थान हो जाता है। ये प्रचार से संबंधित। आंगी बाण की बात करें तो ये आपका 1932 में निकलता है, ब्यावर से, जयनारायण व्यास का है। और रामनारायण चौधरी का दैनिक नवज्योति है, ये अजमेर से निकाला जाता है। तो ये दो चार बातें एक्स्ट्रा है, इनको भी आपको याद रखनी है, ध्यान रखना है। तो इस प्रश्न का जो सही आंसर रह जाएगा सी ऑप्शन इसमें क्या है सर, वो गलत था, जबकि यहाँ पर क्या लिखा होना चाहिए, इनसे संबंधित में विजय सिंह पथिक लिखा हुआ होना चाहिए। अगला प्रश्न है प्रश्न संख्या नौ, राजस्थान सेवा संघ की स्थापना किसने की? केसरी सिंह बारठ, विजय सिंह पथिक, राम नारायण चौधरी या हरिभाई किंकर। तो राजस्थान सेवा संघ की बात आ रही तो राजस्थान सेवा संघ की स्थापना है वो आपके विजय सिंह पथिक ने की थी। इस प्रश्न का जो सही आंसर आपका क्या है, बी ऑप्शन है। आइए राजस्थान सेवा संघ क्या है उनके बारे में देखते हैं। ठीक है, तो राजस्थान सेवा संघ की स्थापना है वो किन्होंने की? विजय सिंह पथिक ने की। एक बार आप इतना भी याद रख लें। अगला प्रश्न है, गांधी जी ने घनश्याम दास बिड़ला की अध्यक्षता में अखिल भारतीय हरिजन सेवा संघ की स्थापना कब की? हरिजन सेवा संघ की स्थापना की थी आपके सी ऑप्शन यानी 1932 ईस्वी में की थी। अगला प्रश्न है, मारवाड़ सेवा संघ यानी जोधपुर रियासत का पहला राजनीतिक संगठन था, इसकी स्थापना कब की गई थी? मारवाड़ सेवा संघ की जो स्थापना है वो कब की गई थी? तो मारवाड़ सेवा संघ की स्थापना है आपकी 1920 में की गई। तो मारवाड़ सेवा संघ क्या होता है, इनके अध्यक्ष कौन होते हैं, इनके सदस्य कौन होते हैं, इनको देख लेते हैं। तो इनकी स्थापना 1920 में, अध्यक्ष दुर्गा शंकर रहता है, मंत्री प्रयागराज भंडारी और इनके जो सदस्य भंवरलाल निगम और गिरधारी लाल और भी अन्य लोग इनके सदस्य थे। और इसका जो मेन उद्देश्य क्या था मारवाड़ सेवा संघ का, ये उद्देश्य था कि मारवाड़ की जनता में राजनीतिक जागृति उत्पन्न करना था। तो मारवाड़ सेवा संघ की स्थापना कब होती है? 1920 में होती है। ठीक है, अगर हम बात करें कि राजस्थान सेवा संघ की, यहाँ राजस्थान सेवा संघ की बात करें तो विजय सिंह पथिक ने की थी, वर्धा में की थी। ठीक है, उसके बाद में अजमेर में करते हैं। ठीक है, मुख्यालय। तो ये भी बात आपको याद रखनी है।
अगला प्रश्न है प्रश्न संख्या 12, निम्न में से असंगत है, मतलब जो गलत चीज है उसको बताना है। आजाद मोर्चा 1942 सही है, सर्वहितकारिणी सभा 1913-14 ईस्वी में ये भी सही है, जीवन कुटीर 1925 ये गलत है। जीवन कुटीर जो उद्योग संबंधित की जो बात है 1927 ईस्वी में होता है। हीरालाल शास्त्री के द्वारा इस जीवन कुटीर की क्या की जाती है, स्थापना की जाती है। तो इस प्रश्न का जो गलत आंसर मतलब जो सही आंसर है वो क्या है, सी ऑप्शन है, क्योंकि ये असंगत है और हमें असंगत ही छांटना था, तो सी ऑप्शन आ गया। हीरालाल शास्त्री की बात करें तो हीरालाल शास्त्री ने यहाँ पर टोंक में वनस्थली विद्यापीठ की भी स्थापना की थी और हीरालाल शास्त्री की जो आत्म कथा के बारे में भी पूछा जाता है, ठीक है, तो वो भी आपको इससे संबंधित प्रश्न में आपको याद रखना है, ठीक है। तेरहवां प्रश्न है, तेरहवें प्रश्न में यह कहा गया कि सर 2 जुलाई 1877 ईस्वी में किसकी अध्यक्षता में उदयपुर में देश हितैषिणी सभा की सभा का जो गठन किया गया था उदयपुर में, तो किसकी अध्यक्षता में किया गया था? महाराणा सज्जन सिंह की अध्यक्षता में देश हितेश हितैषिणी सभा का क्या किया गया था, गठन किया गया था। और ये जो अखबार था ये इसमें जो प्रशासन से संबंधित जो बातें इसमें खबरें जो छुप छपती थी। वीर भारत सभा की स्थापना कब हुई? तो वीर भारत सभा की स्थापना 1910 में होती है। केसरी सिंह जी बारठ हैं, वो वीर भारत सभा की क्या करते हैं, स्थापना करते हैं। अगला प्रश्न है कि सर मरुधर हितकारिणी सभा की स्थापना 1918 ईस्वी में किसने की थी? चांदमल सुराणा ने, जयनारायण व्यास ने, अभयमल जैन ने या भंवरलाल सराफ ने? तो इस प्रश्न का जो सही आंसर है आपका ए ऑप्शन, यानी चांदमल सुराणा ने 1918 ईस्वी में मरुधर हितकारिणी सभा की क्या की भाई साहब, स्थापना की, ठीक है। फिर बाद में इसी मरुधर हितकारिणी सभा का नाम बदल के मारवाड़ हितकारिणी सभा कर दिया जाता है। मारवाड़ हितकारिणी सभा 1921 में हो जाता है और 1923 में इसका फिर नाम और चेंज कर दिया जाता है, ठीक है। और फिर कहते हैं कि सर इसको क्या कर देते हैं, 1931 में जयनारायण व्यास के द्वारा एक मारवाड़ यूथ लीग की स्थापना की जाती है। मारवाड़ यूथ लीग की स्थापना की जाती है, उसमें इसको विलय कर दिया जाता है। तो ये मारवाड़ यूथ लीग की स्थापना भी जयनारायण व्यास करते हैं और मारवाड़ हितकारिणी सभा की स्थापना भी जयनारायण व्यास करते हैं। तो ये इसका वापस पुनर्गठन कर दिया जाता है, नाम चेंज कर दे चेंज कर दिया जाता है मारवाड़ हितकारिणी का वापस 1923 में। और उन्नीस इस सभा को 1931 में मारवाड़ यूथ लीग में क्या कर दिया जाता है, विलय कर दिया जाता है। इस प्रश्न का जो सही आंसर आपका है ए ऑप्शन। अगला है खांडलाई आश्रम की स्थापना किसने की थी? तो खांडलाई आश्रम की स्थापना जयनारायण व्यास, माणिक्यलाल वर्मा, मोतीलाल तेजावत, भोगीलाल पांडे। तो इसकी जो प्रश्न का है सही आंसर प्रश्न संख्या 16 का बी ऑप्शन है जो आपका बिल्कुल सही है कि माणिक्यलाल जी वर्मा ने खांडलाई आश्रम की क्या की थी, स्थापना की थी। और किस जगह पर ये इसकी स्थापना करते हैं, तो ये आपके डूंगरपुर में खांडलाई आश्रम की क्या करते हैं, स्थापना करते हैं। अगला प्रश्न है, राजपुताना मध्य भारत सभा की स्थापना कब हुई? राजपुताना मध्य भारत सभा की जो स्थापना है वो कब हुई? तो इस प्रश्न में ऑप्शन है 1918, 1919, 1920, 1915। तो इस प्रश्न का जो सही आंसर आपका है 1919 में होती है राजपुताना मध्य भारत सभा की स्थापना होती है। ठीक है, ये दिल्ली में कांग्रेस का जो एक अधिवेशन होता है, ठीक है, इस अधिवेशन में दिल्ली में चांदनी चौक के पास में एक मारवाड़ पुस्तकालय यानी लाइब्रेरी होती है, उस जगह पर इसकी स्थापना की जाती है। और स्थापना की में उस समय अध्यक्षता है वो आपके जमनालाल बजाज के द्वारा की जाती है। बाद में इसका जो मुख्यालय है राजपुताना मध्य भारत सभा का, वो बाद में कहाँ कर दिया जाता है, इसका मुख्यालय अजमेर कर दिया जाता है। ठीक है, तो ये आपको याद रखना, बाद में इसका मुख्यालय वो अजमेर कर दिया जाता है। ठीक है, और सभा की स्थापना 1919 में होती है। निम्नलिखित में से राज राजपुताना मध्य भारत सभा के जो कार्यकर्ता थे उनके बारे में बात कर रहे हैं कि सर गणेश शंकर विद्यार्थी, चांदकरण शारदा, केसरी सिंह बारट, उपयुक्त सभी। तो ये सभी के सभी राजपुताना मध्य भारत सभा के क्या थे, कार्यकर्ता थे। इनके अलावा विजय सिंह पथिक, अर्जुन लाल सेठी और स्वामी नरसिंह देव भी इनके क्या थे, कार्यकर्ता के रूप में भूमिका निभा रहे थे। अगला प्रश्न है प्रश्न संख्या 19, वाल्टर कृत राजपूत हितकारिणी सभा, वाल्टर कृत राजपूत हितकारिणी सभा की जो स्थापना है वो आपकी कब होती है? ठीक है, तो इस प्रश्न में चार ऑप्शन है, अठारह सौ सत्तासी ईस्वी, अठारह सौ इक्यासी ईस्वी, अठारह सौ उनानबे ईस्वी, अठारह सौ नब्बे ईस्वी। तो इस प्रश्न का जो सी ऑप्शन है वो बिल्कुल सही है, 1889 ईस्वी में यहाँ का जो एक अंग्रेज अधिकारी था जिनके नाम से ये वाल्टर कृत लिखा हुआ था, यानी एजीजी कौन है, वाल्टर, एजीजी वाल्टर के द्वारा ही ये वाल्टर कृत राजपूत हितकारिणी सभा का क्या किया जाता है सर, स्थापना की जाती है। और इसका जो मुख्यालय है इस सभा का, यानी स्थापना कहाँ की गई सर, ये अजमेर में की गई। और इस स्थापना करने का जो एक प्रमुख उद्देश्य है वो क्या क्या था, उद्देश्य ये था कि एक तो विवाह की जो आयु है उसको बढ़ानी है, ठीक है, बहु विवाह को बंद करना है और मृत्यु भोज को क्या करने का प्रयास करना, सीमित करने का प्रयास करना था। ये इस हितकारिणी सभा का क्या था, मेन उद्देश्य था। अगला प्रश्न है, अखिल भारतीय देसी राज्य लोक परिषद की स्थापना कहाँ की गई थी? अखिल भारतीय देसी राज्य लोक परिषद की स्थापना बंबई में की गई थी, 1927 में की गई थी। ठीक है, इसके अध्यक्ष हैं रामचंद्र राव थे और उपाध्यक्ष कौन थे, विजय सिंह जी पथिक थे।
अगला प्रश्न है, राजपुताना मध्य भारत सभा का जो द्वितीय अधिवेशन है वो कहाँ हुआ? तो टोटल राजपुताना मध्य भारत सभा के चार अधिवेशन होते हैं, चारों अधिवेशन आपको याद रखने होना चाहिए क्योंकि इनमें से कोई भी पूछ सकता है। तो अभी इसमें पूछा गया कि सर द्वितीय अधिवेशन है, तो हम बात करेंगे सर पहला अधिवेशन कहाँ होता? दिल्ली में ही होता, ठीक है। दिल्ली जब वहाँ कांग्रेस का अधिवेशन हो रहा है तो ये पहला अधिवेशन कहाँ हो गया? दिल्ली में हो गया, ठीक है। द्वितीय अधिवेशन की बात चलें तो अमृतसर में होता है, तृतीय आपका अजमेर में रहेगा और चौथा अधिवेशन आपका नागपुर रहेगा। तो इससे आपको याद कर लेना, इस प्रश्न का जो आंसर है वो बी ऑप्शन है, वो बिल्कुल सही है। अगला प्रश्न है, मारवाड़ गजट की स्थापना कहाँ हुई? बात है मारवाड़, इसका मतलब मारवाड़ गजट की स्थापना कहाँ होती है? जोधपुर में होती है। इस प्रश्न का आंसर क्या हो जाएगा? A option is correct. Sharda act के तहत लड़की के विवाह की जो आयु है वो क्या थी? तो शारदा एक्ट के तहत लड़की के जो विवाह की जो आयु थी वो चौदह वर्ष थी और लड़के की विवाह की आयु थी वो अठारह वर्ष थी। यानी इस प्रश्न का आंसर आपका है डी ऑप्शन है। चौबीसवां प्रश्न, मौलवी मुराद अली ने अठारह ईस्वी में अजमेर से किस समाचार पत्र की स्थापना की? Marwar gazette, Mewar gazette, Rajputana gazette या ये सभी? तो इस प्रश्न का जो सही आंसर रहेगा सी ऑप्शन, यानी राजपुताना गजट की जो स्थापना है अजमेर से अठारह ईस्वी में कौन कर रहे हैं? मौलवी मुराद अली जी कर रहे हैं। अंतिम प्रश्न आज का, दयानंद सरस्वती ने बंबई में आर्य समाज की जो स्थापना है उन्होंने कब की? तेरह फरवरी अठारह में, तीस अक्टूबर अठारह में, दस अप्रैल अठारह में, पंद्रह अप्रैल अठारह सौ छिहत्तर में। तो इस प्रश्न का जो सही आंसर रहेगा सी ऑप्शन, यानी 10 अप्रैल अठारह ईस्वी में इन्होंने मुंबई में आर्य समाज की क्या की थी? स्थापना की थी। तो इस प्रकार से आज हमने टोटल 25 एमसीक्यू के माध्यम से आर्य समाज का जनजागरण में या जनजागृति में योगदान, पत्रिकाओं का योगदान, जो सामाजिक एवं राजनीतिक जो संस्थाएं थी उनके योगदान को हमने पढ़ा। तो फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ में। जब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत, जय राजस्थान।